स्वागत है आप सभी का रासु की रसोई में। तो आज बनाएँगे गेहूँ के आटे से बहुत ही टेस्टी नाश्ता। तो चलिए बनाना करते हैं स्टार्ट। तो लिया है एक कटोरी गेहूँ का आटा, ये वही आटा है जिससे अपन रोटियाँ बनाते हैं। तो आपको एक कटोरी गेहूँ का आटा, एक कटोरी चावल का। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है ना तो आप स्किप कर दीजिए। और ली है मटर, एक प्याज, हरी मिर्च। मटर को मिक्सी में पीस लेंगे। मटर को बिना पानी डाले हुए पीसना है, इसमें डाल देंगे एक हरी मिर्च। तो ये देखिए बिना पानी डाले हुए मटर को दरदरा ही पीसना है, बिल्कुल महीन पेस्ट नहीं बनाना है, थोड़ा दरदरा सा ही रखना है। तो प्याज को छोटा छोटा कट कर लेंगे। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो आप चावल को मिक्सी में पीस सकते हैं या चावल के आटा की जगह आप सूजी का यूज़ कर सकते हैं। तो आप एक कटोरी इसकी जगह सूजी डाल दीजिए। अब डालेंगे इसमें बारीक कटी हुई एक प्याज। प्याज को छोटा छोटा कट कर लेना, इसमें डालेंगे मटर। रेड चिली पाउडर एक चम्मच एक चम्मच नमक स्वाद अनुसार, हरी धनिया। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पहले आपको पानी नहीं डालना है, ऐसे ही सभी को मिक्स कर लेना है। अब थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएँगे, इसका आटा सा गूंथ लेंगे। इसे ना ज़्यादा सॉफ्ट गूंथना है, ना ज़्यादा हार्ड। अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा सरसों का तेल एक स्पून के बराबर। और आपको इसे बिल्कुल रेस्ट के लिए नहीं रखना है, टिक्की बनाना स्टार्ट कर देना है इसकी, क्योंकि इसमें नमक डला है तो ये गीला होता जाएगा। हाथों में लगा लिया है थोड़ा सा सरसों का तेल के टिक्की बनाए तो ये चिपके नहीं। आप एक साथ भी इसकी लोई काट सकते हैं, आप थोड़ी थोड़ी लेते जाइए हाथों में। ये देखिए इस प्रकार से दबा लेंगे। आपको पतली ही बनानी है, ज़्यादा मोटी रखेंगे ना तो वो सेकने में सेकेगी नहीं अंदर से। तो आप ज़्यादा मोटी मत बनाइए, पतली पतली बना लीजिए। जितनी ये बनाई है तो ये आराम से इतनी सिक जाती हैं। देखिए हाथों से अच्छे से प्रेस कर लीजिए इसे तो बहुत अच्छे से बन जाएँगी। तो ये देखिए हमारी सभी टिक्की बन चुकी हैं। अब रखते हैं गैस पे कढ़ाई। इसमें डालेंगे सरसों का तेल। आप रिफाइंड वाला तेल भी डाल सकते हैं इसकी जगह। तेल गरम हो गया था तो इसमें डाल देंगे टिक्की। पहले चार टिक्की डालेंगे और इन्हें सेकेंगे। इन्हें तुरंत नहीं चलाना है डालते ही, इन्हें थोड़ा रेस्ट के लिए रखना है एक मिनट तक, फिर इन्हें पलटेंगे। तो बस इसे अलट पलट के अच्छे से सेक लेंगे। ये चार से पाँच मिनट में एक बैच सिक जाता है। इन्हें बहुत ज़्यादा तेज़ आंच में नहीं सेकना है, धीमी आंच में ही सेकना है। तो ये देखिए टिक्की सिक चुकी है। ये अंदर से भी और बाहर से भी बिल्कुल क्रिस्पी सिक चुकी है। आप इसे टिक्की भी बोल सकते हैं, खस्ता भी बोल सकते हैं गेहूँ के, आपकी जो मर्जी वो बोल सकते हैं। ये नाश्ता खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और घर के सामान से ही बन भी जाता है। तो बस इसी प्रकार हम सारी टिक्कियाँ सेक लेंगे। तो ये देखिए आप इसे चाय के साथ, सॉस के साथ या हरी चटनी के साथ कैसे भी खा सकते हैं। आप इसे बिना चटनी के साथ भी खाएंगे तो ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगी, क्योंकि इसमें मसाला डला हुआ है, प्याज, हरी मिर्च सब कुछ, तो बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। ये देखिए कितनी क्रिस्पी है। तो आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कर दीजिए।